नमस्कार दोस्तो involves आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि बढ़िया से बढ़िया अपना गाड़ी का प्राइस कैसे लें बेज़ते वक्त यानि कि अपनी गाड़ी को सेλ करने का प्लान करने हैं तो सबसे अच्छा प्राइस हमें कहा मिलेगा? किस platform पे मिलेगा मेरा experience क्या रहा मैंने अपनी 5 सल पुरानी car को जिसमें market में 2,00,00 रुपए तक exchange value मिल रही थी किसी भी showroom से अगर मैं नई गाड़ी खरीद रहा था या 5,00,00 रुपए तक उस गाड़ी को 3,20,000 रुपए 3,20,000 में मैंने sale किया कैसी मैंने इतनी अच्छे price में sale किया जिससे मैं काफी अतक satisfied हूँ वो सारा experience मैं आप से share कर रहा हूँ जतने भी online selling platforms है spinnycars, cardeco.com, cars24.com, mahindra first choice इन चारों के साथ मेरा experience कैसा रहा किसको मैंने अपनी car finally sale की गाड़ी को बेचने से लेके पैसे आने तक documentation पूरा process क्या रहा हूँ सारा इस वीडियो में discuss करने मालो last up please जरूँ देखेगा बहुत काम की वीडियो है क्योंकि जब भी आप गाड़ी sale करने का प्लान करने है एक बर मेरे बताएवे तरीके को करके देख लेना नहीं तो फिर जिसको भेचने बेच देना कोई दिक्कत नहीं है शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहले अप्रोच किया महिंदर फस्चोइस को उनको मैंने कॉल किया जो मेरे नियरवाई में आपको प्राइस देंगे एक दो दिन बाद वॉट्स अपके उनका प्राइस मेरे को टू लाग एटी थाउजन रूपीज प्राइस आ गया दो लाग असी जार को नोंने फाइनल ही मुझे बोला कि इतना हम आपको दे सकते हैं फाइनल प्राइस ठीक है जी फिर मैने कॉल किया क्यूकि बहुत सुनते रहते निज में घाते रहते त्यिया declined में इसकी ब्राइन्च है हिरूंडा चोक से जैसे ही उतरते ह्यों भाँ पर मैने कॉल किया इन्होंने मेरे का inspection के लिए appointment ID देदी time अपने इसाब से suitable आप जब आपको लगता है अप select कर सकते हो मैं office के बाद शाम के time गया इनके पास तो जाते हैं इन्होंने बस details ली मेरी document लिए और महां से इनके executive थे उन्हों मेरी गाड़ी का inspection करने के लिए निकल गए गाड़ी का अच्छे थे throughout इन्होंने inspection किया interior, exterior, engine performance गाड़ी को चला के देखा गाड़ी का इसी देखा, गाड़ी का music system देखा और गाड़ी के radiator को चेक किया गाड़ी के coolant conditions चेक की, engine की sound को चेक किया, battery condition चेक की, paint DFT meter से चेक किया tire की condition देखी, gauge meter से gauge लगा के, कितना percentage अभी tire में बचा हुआ है काड़ी के हर एक body part पे, जहां जब इन्होंने paint देखा, कहीं repainted और retouch भी था तो उसको इन्होंने observe किया काड़ी के अंदर कोई lining marks, damage वो सब नहीं है, सारा इन्होंने detail inspection किया, इनका portal रहता है Cars24 यह जतनी भी website है, इनका अपना एक portal रहता है, internally, उस पर एक एक details आती रहती है, अभी engine का जी, check करते हैं, उसकी photo upload करते हैं, इस तरह इनका चलता रहता है, 30 to 40 minutes का inspection रहता है, 40 minutes के आसपस आपका खतम हो जाता है, inspection करके, ठीके जी, आप वेट कर लीजी, आपकी गड़ी के प्राइस आ जाएगा, half an hour के लिए मैं Cars24 के office में बैठ गया, उसके तुरंद बाद उनका call आ गया, मैं वही बैठा था, तो attend कर लिया मैंने, और उनने मुझे price दिया, 3,3000 रुपीज, लेकिन, 3,3000 में उनने बोला, हमारा service charge, कि हम आपको offer कर रहे हैं, आपकी गाड़ी को sale कर करने का ऐसे mediator जो काम कर रहे है, 5,000 रुपीज रहेगा, प्लस GST करके 2,94,000 आपको देंगे हम, गर, अगर यह deal आप डन करते हैं, तो अभी हम तुरंद process करते हैं, within half an hour, आप अपनी गाड़ी दे के, पैसे आपका account में दे के, आप चले जाएंगे, मैंने का, नहीं मेरी ग कर लीजे, मैं अपने घर आगया, कुछ दिनों बाद फिर मैं, कारदेखो.com का अप्रोच किया, कारदेखो.com को मैंने कॉल किया, तो यस, उनके यहां पर सबसे अच्छी चीज जो मुझे लगी, देखो, home inspection, जहां मैं जिस society में रहता हूं, वहां पर आके इनकी team, मेरी society के चेक किया, वहीं, इनका portal था, engine performance, और चला के देखा, accelerator condition में कैसा है, आपका engine oil की condition क्या है, आपका smoke तो produce नहीं कर रही है, कहीं, dents, scratches, damage, यह सब तो नहीं है, system, EC कैसा काम कर रहा है, each and everything इनोंने verify की, date upload किया, इनोंने बोला, आपको wait करना पड़ेगा, 48 hours, 24 to 48 hours में आपका price आ जाएगा, then okay, थोड़ा सा एक gap रहा, कि आसदेखो, dot com की तरफ से, मुझे 24 गंटे वाद, 48 गंटे आपको, कोई call आया नहीं, तो 72 गंटे वाद, फिर मैंने इनको call करके, अप्रोच के, sir, मेरी गाड़ी का inspection हुआ, अभी तक मुझे price नहीं मिला, यानि कि मुझे थोड़ 2,80,000, 2,85,000 bidding आया था अपका, जो हमें लगा कि कम है, तो इसलिए हमने शेयर नहीं किया, मैंने करने इतने में तो नहीं sale करूँगा, 3,03,000 तो मुझे cars 24 दे ही रहा है, तो definitely मुझे नहीं करना था sale, ठीक, उन्होंने evening तक का मेरे से time मांगा, meanwhile मैंने spinny cars को भी online check किया, उनक वहा call आ गया मेरे पास, उन्होंका भी home inspection जो है, हर एक जगह पर अभी वो नहीं करवा पा रहे है, डेली NCR में वो लोग करते हैं, और manisar तक उनकी service है, तो मेरे को उन्होंने call किया manisar में, जैसे ही हमारा NSG का office आपने देखा होगा, वहां तक वो लोग आ सकते थे, तो व deep inspection, गाड़ी के नीचे गत्ता बिचा के, each and everything, मतलब तो नहीं है कहीं गाड़ी में, engine के नीचे गुसके, मतलब उसने अपना पूरे कपड़े खराब होगे उस बंदे के, लेकिन उसने कोई देख थोड़ी ने रहा है, company का बंदा कैसा inspection कर रहा है उसको, लेकिन उसने जबर कि first choice तो मैंने cancel कर दिया, क्योंकि मुझे price कम था, cars 24 ने भी का अभी नहीं बढ़ेगा, जी खतम बात, अब मेरे पाद दो option थे, car.com या मेरे पास spinny cars, मैंने उनको clear कि दोनों लोगों को, cars.com, spinny cars को, कि अभी मैंने आप दोनों का inspection कराया है, मुझे आज evening तक price चाहिए, क्य कर देखो ने, मेरे पास call आया, spinny cars का, उन्होंने मुझे finally 3,08,000 का price दे दिया, यही price कि आपको इतने तक हम दे सकते हैं, गड़ी, मैंने उनको बोला कि, sir, मेरे को इतना तो जच्चता नहीं है, मैंने उनका price, car.com से शेर किया, मैं bargaining कर रहा था, basically, it's a bargaining, मैं customer हूँ, मुझे ज़्यादा price चाहिए, ऐसा नहीं है कि मैं भई, मैं उसका price उसको मैंने बताया, sir, मुझे cars, देखो.com से इतना मिल रहा है, spinny से इतना मिल रहा है, spinny ने मुझे 3,09,000 दे दिया, यहीं कि अब दोनों में spinny ने ज़्यादा दिया, spinny का price मैंने car देखो से शेर किया, बढ़ा उन्हों को मैंने बोला थी कि 320 में हम done कर सकते हैं, उन्होंने का yes, मैंने spinny को बोला, sir, मैं 320 में उनके साथ done कर रहा हूं, उन्होंने even मुझे 3,21 ओफर कर दिया था, बढ़ मैंने अपनी car को 320 में ही car देखो.com को सेल कर दे, क्यों, क्योंकि मैं उनको done बोल चुका था, ऐसा नहीं, मैं change भी कर सकता था, बढ़ ठीक है, एक बात होती है, जब मैंने बोल दिया कि ठीक है, मैं 320 में done करता हूं, इस तरह मेरा ही bargaining चली, मैंने दो लोगों के साथ bargaining की, क्योंकि मुझे गाड़ी sale करनी थी, और मुझे अच्छा price चाहिए था, तो कहां देखिए, मैं 280, 294, 3, 3, 3, 5, से 320 तक महचा, यह आपको इतनी मैनत तो करनी पड़ेगी अगर गाड़ी को sale करना है तो, इस process में मुझे 2-3 गंटे phone पे bargaining में लगे, यह सारा process थोड़ा सा रहा मेरे लिए phone पे, इतना तो करना पड़ेगा अगर अच्छा price चाहिए, नहीं तो ठीक है, वो देंग कि मेरे गाड़ी का और अच्छा price मिले, और अच्छा 340 मिल जाए, मैं भी सोचता था 350 मिल जाए, 340, लेकिन हर एक गाड़ी के depreciation होता है, throughout the year, 5 साल हो गए है, और depreciation rate साथ में market की demand, second end की market में क्या demand है, बहुत सरी गाड़ी आज भी ऐसी हैं, जिनकी market में second end की बहुत अच् गाड़ी का ओ, 3,20,000 में cardeco.com को finally sale कर दिया, मैंने उनको done बोला, तुरहन तुन्होंने मुझे 1000 रुपीज मेरे account में token amount share कर दिया, कि सर आप से deal done हो गई है, अगर cancel करते हैं, तो उनकी terms and condition है, 5000 रुपीज आपका deduct होगा, इस सरे मेरी deal final हुई, मैंने next day बोला, आप pick up कर ल किया, तो उनका जो भी technician आया था, मेरी गाड़ी का inspection कर, वही आया है, मेरी गाड़ी का handover लेने के लिए, वो बहुत सारे papers का bunch लेकिया, double double copies थी, triple copies भी थी, कुछ एक, मेरे जो अधार card, pen card, और मेरी RC, इनकी photocopy sign करके मैंने दी, जतने भी form थे, NOC form होते हैं, जो भी, वो मै दो रान कोई गाड़ी में कोई damage accident नहीं हो गया हो, यससे, basically क्या होता है कि जिस condition में inspection हुआ था, price लगा है, क्या उसी condition में आज भी गाड़ी है, इस दोरान कोई दिक्कत तो नहीं हो गया, वो re-inspection उनने quickly किया, और उसके just बात मैंने paper signing किया, उन्होंने done बोला, अपनी company को paper signing is done, inspection is done portal पे, उन्होंने 2-5 minutes मेरे account में, जो भी balance amount था, 3,19,000 वो आ गया, जैसे amount है, मैंने उनको key hand over की, and that's all, उन्होंने 90 days का मेरे से time लिया, 90 days में वो RC transfer कराएंगे, सारा documentation, पूरा headache, पूरा process उनका है, किसी तरह का मेरे कोई लेना देना नहीं रहेगा, हाँ, मैंने उन जाती है, कि आपकी गाड़ी सही जेगे, पहुचे proper documentation हो जाए, तो इतने बड़े brands के साथ deal करने का यह थोड़ा benefit तो रहता है, तो आप जब भी गाड़ी sale करने का plan करने मैं suggest करूँगा, एक बार इन platforms पे at least गाड़ी sale करनी है नहीं करनी हो, बाद में last आपका decision है, at least price ले आपकी गाड़ी का market में क्या price आ रहा है, समझ रहा है, यह price कैसे लगवाते हैं, इनके thousand of vendors होते हैं, दलाल कहे लिजे, brokers कहे लिजे, agent कहे लिजे, जो की bidding करते हैं, online तुरंद गाड़ी का data डला, quality वालोंने verify किया कि हाँ यह सब है, तुरंद bidding स्टार्ट होती, बोली लगती फोटो के बेस पे, kilometer, year के बेस पे, market requirement के आप से, हर बंदा बोली लगाता है, मैं maximum इतना दे सकता हूं, वो maximum price आपको यह offer करते हैं, समझ रहा है, इस तरह इनका पूरा selling का process रहता है, तो documentation मैंने करके दे दिया, मेरी कोई headache नहीं, गाड़ी मेरी अच्छी price में से लोगी, तो आपकार exchange में price, इस तरह से आप अपनी गाड़ी का best price ले सकते हैं, तो यह मेरा experience था, मेरी गाड़ी sale करने का, किसी को कोई doubt है, किसी को कोई query है, कुछ मन में आ रहा हूँ सवाल, तो please comment कर देना, मैं reply करूँगा, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाज, शुक्रिया, thank you very much, मिलते हैं next video में